Hello students, welcome to my class English with Priti ma'am. Students, आज हम Allahabad University के entrance exam में आने वाले जनरल इंग्लिश के पेपर को सॉल्व करेंगे और ये पेपर 2018 का है और ये पेपर बीए, बीएससी, बीकॉम तीनों टाइप के स्टूडेंट्स के लिए बहुत यूजफुल है। तो चलिए अपना स्टार्ट करते हैं paper. In question number 1 and 2 choose the correct antonyms from the option listed below. यानी आपको क्वेश्चन नंबर 1 और 2 में एंटोनिम्स चुनना है। एंटोनिम्स में जो, अ, अपोजिट वर्ड हो। तो हमारा वर्ड है रिलिश। रिलिश मीन्स होता है टेस्टी, स्वादिष्ट। तो उसका अपोजिट क्या होगा? नंबर 1 डिस्टेस्ट, यानी जो चीज टेस्टी ना हो। ये तो तुरंत पहले ही मिल गया। तो रिलिश का अपोजिट क्या होगा? एंटोनिम्स डिस्टेस्ट। हम दूसरा ऑप्शन भी देख लेते हैं, डिसलाइक, एंजॉय, कंज्यूम। ये तो बिल्कुल ही नहीं लगता। तो पहले का रिलिश का एग्जाम्पल होगा डिस्टेस्ट। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 का वर्ड है प्लेजेंट। प्लेजेंट मीन बहुत अच्छा, बहुत खुशनुमा। तो इसका अपोजिट क्या होगा? टेस्ट। नंबर 1 टेस्टी, ये तो हो नहीं सकता। दूसरा है नेस्टी। नेस्टी मीन्स होता है बुरा। प्लेजेंट मीन्स अच्छा और नेस्टी मीन्स बुरा। स्नैपिश मीन्स क्या होता है? स्नैपिश मीन्स होता है झगड़ालू और प्लेजरेबल मीन्स होता है कि बहुत अच्छा। तो प्लेजेंट का अपोजिट तो हम लोगों को नेस्टी ही लग रहा है, जिसका मतलब है कि बुरा। क्लियर? तो नंबर 2 का op-, सही ऑप्शन होगा बी। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 3 पर चलते हैं। Fill in the blanks with the correct word. The village was destroyed dash fire. अब ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, by, in, through and of. Student, ये जो सेंटेंस है ये पैसिव वॉइस में है और पैसिव वॉइस में बाय ही लगता है। तो the village was destroyed by fire, तो इसका सही ऑप्शन होगा ए। क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number 4, select the sentence which does not contain a collective noun. Collective noun क्या होता है? कलेक्टिव नाउन वो नाउन होता है जो पूरे कलेक्शन को दिखाता है, यानी एक वर्ड रहता है और उसमें पूरे ग्रुप के बारे में पता चलता है, जैसे क्लास, लाइब्रेरी। तो अब इसमें से ये पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा सेंटेंस है जिसमें कलेक्टिव नाउन ना हो। तो चलिए हम पढ़ते हैं sentence. The number 1, the police disperse the crowd. अब ये क्राउड क्या है? ये तो कलेक्टिव नाउन है। B, a herd of cattle. Herd of cattle means क्या होता है? जानवरों का झुंड, ये भी कलेक्टिव नाउन हो गया। सी क्या है? The jury found the prisoner guilty. Jury means क्या होता है? ग्रुप ऑफ जजेस, ये भी कलेक्टिव नाउन हो गया। तो फोर्थ है a gold is an expensive metal. अब गोल्ड या एक्सपेंसिव या मेटल, ये तो कोई कलेक्टिव नाउन है नहीं। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हुआ? हमारा सही ऑप्शन हुआ डी, क्योंकि इसमें ये कहा था कि उस वर्ड को चुनिए जो कि जिसमें कि कलेक्टिव नाउन नहीं है। तो इस ऑप्शन डी में कलेक्टिव नाउन नहीं है। तो क्वेश्चन 4 का सही ऑप्शन हुआ डी।
Now come to the question number 5 and 6. In question number 5 and 6, select the word with the correct spelling. Student, spelling error से रिलेटेड दो क्वेश्चन तो ज़रूर आता है। इसमें से सही स्पेलिंग को चुनिए। अकोमोडेशन, अब अकोमोडेशन की इतनी स्पेलिंग्स दी है, लेकिन इसका सही ऑप्शन है A, A double C O double M O D A T I O N, accommodation. तो क्वेश्चन नंबर 5 का सही ऑप्शन हुआ ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 पर चलते हैं। रिजर्वेशन, अब रिजर्वेशन की सही स्पेलिंग हमें चुननी है। अब देखिए reservation, R E S C R, reserve V A T I O N, T I O N को शन पढ़ते हैं ये पता है, तो ये इसका भी सही ऑप्शन हमारा क्या हुआ, ए। अब देखिए ये रिजर्वेशन में यहाँ ई गलत है, ठीक है। अब ये रिजर्वेशन देखिए टी आई ओ एन होता है तो यहाँ आई नहीं है। इस रिजर्वेशन में रेसवरेशन लगता है, यानी जब भी आप स्पेलिंग एरर से रिलेटेड देखिए क्वेश्चन तो उसको बहुत केयरफुली देखिए, क्योंकि कभी-कभी बिल्कुल जैसे ये स्पेलिंग बिल्कुल सही लग रही है, सिर्फ इसमें आई नहीं है, ठीक है। तो कभी-कभी हम लोग जल्दबाजी में इस तरह की एरर कर देते हैं कि आता हुआ क्वेश्चन भी गलत हो जाता है, इसलिए स्पेलिंग एरर का जब भी क्वेश्चन आए तो उसको बहुत केयरफुली देखिए। तो क्वेश्चन नंबर 6 का सही ऑप्शन है ए। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 पे आगे बढ़ते हैं। In question number 7 and 8, select the word that does not match with the others in the group. यानी ऑड वन आउट जैसे होता है उसको आपको सेलेक्ट करना है। स-, 7 का पहला ऑप्शन है हरिकेन। हरिकेन मीन्स क्या होता है, एक तूफान होता है। दूसरा है मिराज। मिराज जैसे रा-, ज-, जब हम लोग राजस्थान या कहीं रेगिस्तान में रहते हैं तो बहुत चलते चलते जब इंसान को प्यास लग जाती है तो पानी ना होते हुए भी उसको पानी वहाँ दिखाई देने लगता है, जिसको हिंदी में मृग तृष्णा कहते हैं। तो ये क्या कहलाता है, मिराज। तीसरा है टाइफून। टाइफून मीन्स होता है आंधी। और चौथा है साइक्लोन। साइक्लोन मीन्स चक्रवात। यानी ये हरिकेन, टाइफून, साइक्लोन ये सब आंधी तूफान एक जैसे हैं, लेकिन ये जो मिराज है या मृग तृष्णा ये बिल्कुल अलग है। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हुआ, हमारा सही ऑप्शन हुआ सेवन्थ का बी, वो है मिराज। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 8 पे आगे बढ़ते हैं। इसी तरह हमें इन वर्ड्स में जो ऑड वन आउट यानी जो अलग है उसको हमें चुनना है। पहला है डिसेप्टिव। डिसेप्टिव मीन्स जो धोखेबाज हो। फाल्स, फाल्स माने भी झूठा हुआ। ऑथेंटिक, ऑथेंटिक का मतलब हुआ कि जो विश्वसनीय हो। और स्प्यूरियस, स्प्यूरियस का मतलब होता है जो नकली हो, जाली बना हो। तो यानी डिसेप्टिव धोखेबाज, फाल्स मीन्स भी नकली, स्प्यूरियस मीन्स भी नकली जाली। और लेकिन ऑथेंटिक मीन्स क्या हुआ, जो कि विश्वसनीय हो। तो यह हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, ऑथेंटिक, क्योंकि ये तीनों वर्ड एक ही मीनिंग दे रहे हैं लेकिन ये ऑथेंटिक अलग सेंस दे रहा है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 को देखते हैं। In question number 9 and 10 choose the correct antonyms from the option listed below. अब हमें फिर इसी में से एंटोनिम्स चुनना है, यानी विलोम शब्द।
चलिए देखते हैं क्या है। वेरी, वेरी मीन्स होता है बहुत ज़्यादा थका हुआ, तो इसका अपोजिट हमें ढूंढना है। तो एनर्जेटिक यानी जब कोई बहुत थका हो तो उसका अपोजिट क्या होगा? एनर्जेटिक। दूसरा है टायर्ड यानी थका हुआ, थका हुआ का थका हुआ तो नहीं ढूंढेंगे। तीसरा है एनर्वेटेड। एनर्वेटेड मीन्स होता है कमज़ोर, और चौथा है एग्जॉस्टेड यानी बहुत ज़्यादा थका हो, थक जाना। कहने का मतलब ये टायर्ड, एनर्वेटेड, एग्जॉस्टेड ये तीनों तो एक ही मीनिंग दे रहे हैं जो कि वेरी का सिनोनिम्स ही है, यानी थका हुआ। लेकिन इसका अपोजिट क्या हुआ? एनर्जेटिक। वेरी का अपोजिट एनर्जेटिक। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर टेन है फ्रेजाइल। फ्रेजाइल मीन्स बहुत ज़्यादा जो कमज़ोर हो, यानी जो आसानी से टूट जाए, तो हमें इसका क्या ढूंढना है? अपोजिट। तो इसका अपोजिट क्या होगा? डेलिकेट मीन्स भी होता है कमज़ोर, टफ मीन्स होता है मजबूत। तो फ्रेजाइल का अपोजिट क्या हो सकता है? टफ, यानी ऑप्शन बी। ब्रेकेबल मीन्स भी होता है बहुत जल्दी टूट जाए, और डेंटी मीन्स होता है कि वो बहुत सुंदर हो। तो फ्रेजाइल का अपोजिट क्या हुआ? टफ, जो बहुत स्ट्रांग हो, क्योंकि फ्रेजाइल मीन्स होता है जो आसानी से टूट जाए। अब चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन देखते हैं। Question number eleven, twelve and thirteen, choose the correct synonyms. अभी तक हम लोगों ने एंटोनिम्स चूज किया था, अब हमें सिनोनिम्स चूज करना है। सिनोनिम्स मीन्स ऐसा वर्ड जो सेम मीनिंग दे। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का मत, पहला वर्ड है डेराइड। डेराइड मीन्स होता है उपहास करना। मॉक, मॉक मीन्स भी होता है किसी की हंसी उड़ाना। तो डेराइड मीन्स उपहास करना, मॉक मीन्स क्या हुआ? हंसी उड़ाना। तो इस बी है फोर्स, यानी किसी को फोर्स करना। ग्रीट किसी को विश करना, और चौथा है वर्शिप। तो इसका सही ऑप्शन क्या हुआ? डेराइड मीन्स उपहास करना और मॉक मीन्स भी होता है उपहास करना। तो इलेवन का सही ऑप्शन ए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। प्रोलिफिक, प्रोलिफिक मीन्स होता है उर्वरक शक्ति, यानी कोई चीज़ जो बहुत उपजाऊ हो। अब प्लेंटी मीन्स क्या हो? तो बहुत ज़्यादा हो गया। कॉम्पिटेंट जो किसी कंपटीशन में कर, कंपटीशन करने लायक हो। प्रीडोमिनेंट मीन्स होता है सर्वाधिक। फर्टाइल मीन्स होता है उपजाऊ, यानी प्रोलिफिक मीन्स भी होता है उपजाऊ और फर्टाइल मीन्स भी होता है उपजाऊ। तो हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर हुआ फर्टाइल, क्योंकि वो वही मीनिंग दे रहा है। Next question number thirteen, lethal. Lethal means होता है एकदम घातक, जो चीज़ बहुत घातक हो। अब इस दूसरा देखिए ऑप्शन है इसका अनलॉफुल, जो कि कानून से रहित हो। स्लगिश, स्लगिश मीन्स होता है बहुत सुस्त। डेडली, डेडली मीन्स भी होता है घातक। स्मूथ मीन्स जो बहुत अच्छे से चले। तो लीथल मीन्स घातक और डेडली मीन्स भी घातक। तो थर्टीन का सही ऑप्शन हुआ C. Okay student, now come to the question number fourteen. Which part of the sentence contains an error? यानी ये चार सेंटेंस दिए गए हैं, सेंटेंस के पार्ट दिए गए हैं, इनमें किसमें एरर है ये आपको फाइंड आउट करना है।
Option A hardly I had covered. Student ये बात जब मैं कभी आप लोगों ने पढ़ी होगी हार्डली स्केर्सली वाली, तो आपने पढ़ा होगा कि जब भी हार्डली पहले आता है तो उसके तुरंत बाद हैड या डिड आता है, उसके बाद सब्जेक्ट आता है। तो हमारा यहाँ पर ये रॉन्ग है। हार्डली I had ना होकर क्या होना चाहिए, हार्डली हैड आई। तो हमें तो पहले ही ऑप्शन में इसका एरर मिल गया और इसने क्या पूछा है ये बताइए कि इसमें किस पार्ट में एरर है। तो 14 का सही ऑप्शन हुआ A. Clear? Now come to the question number 15। They need not to say. इसमें भी हमें किस पार्ट में एरर है ये देखना है। How thankful they are to Mister Satyam for his support. अब हमारा पहला ऑप्शन क्या है, they need not to say, ये तो बिल्कुल सही लग रहा है, बट स्टूडेंट एरर इसी पार्ट में है, क्योंकि जब भी नीड आता है, नीड not, तो उसके साथ ये फुल इन्फिनेटिव नहीं आता, यानी टू नहीं लगता। तो हमारा इस पूरे में 15 का सही ऑप्शन हुआ ए, यानी जो एरर है वो ए पार्ट में ही है। चलिए अब question number 16, which of the words has been correctly spelled. Student ये तो खुद ही गलत लिखा है, यहाँ स्पेल्ट होना चाहिए, स्प्लिट लिखा है। तो इसमें क्या है कि कौन सा है जो करेक्टली स्पेल्ड है, सही लिखा है। अब चलिए देखते हैं ऑप्शन। स्काउंड्रल, स्काउंड्रल में यहाँ पर एरर है, स्काउंड्रल होना चाहिए, ई एक्स्ट्रा है। डिस्पेयर में ये ई एक्स्ट्रा है। वेजिटेबल में वी ई जी ई होता है, यहाँ एरर है। लेकिन एनवलप बिल्कुल सही है, क्योंकि एनवलप में E N V E L O P जो होता है वो वर्ब होता है, और ये ई जो लगा है वो क्या है, वो आपका नाउन है। तो यहाँ सही आपकी स्पेलिंग है एनवलप। तो 16 की सही स्पेलिंग क्या हुई, डी एनवलप। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 पे आता है, which one of the following words has been misspelled. अब आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा वर्ड की स्पेलिंग रॉन्ग है। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए ऑकरिंग, ऑकरिंग का होता है, ऑकर की स्पेलिंग क्या होती है, O double C U R. Occur की तो सही है, लेकिन जब उसमें I N G add करते हैं तो ये जो आर होता है वो डबल हो जाता है। तो ऑकरिंग की स्पेलिंग क्या होगी, O double C U R double R यहाँ पर होगा। तो हमारा एरर तो इसी में आ गया। तो कौन सी स्पेलिंग में से स्पेल्ट है, वो है ऑप्शन ए ऑकरिंग। इसका और ऑप्शन भी देख लेते हैं। मरमर बिल्कुल सही लिखा है, प्लेजेंट भी सही है, फॉरबिड भी सही है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है रेकलेस। रेकलेस मीन्स होता है लापरवाह। रेकलेस मीन्स क्या होता है, लापरवाह। इसमें क्या बोला है, which one of the following word is opposite. Opposite meaning आपको निकालनी है। रेकलेस मीन्स होता है लापरवाह, तो इसका अपोजिट क्या होगा, लाइवली मीन्स बहुत जिंदा दिल, कॉशियस मीन्स जो बहुत सतर्क रहे। तो लापरवाह का उल्टा क्या होगा, सतर्क। तो हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, बी।
Clear? Now question number 19, which one of the following words is opposite in the meaning of surplus? Surplus means होता है कोई चीज़ बहुत अधिक मात्रा में होना, यानी कोई चीज़ एक्स्ट्रा, अतिरिक्त कोई चीज़। जैसे अगर किसी काम में चार लोगों की जरूरत है, पांच लोग हों, तो एक क्या हुआ, सरप्लस हो गया। तो इसका आपको क्या देना है, अपोजिट मीनिंग देनी है। तो सरप्लस का अपोजिट प्लेंटी, प्लेंटी मीन्स भी होता है बहुत सारे। डेफिसिट मीन्स होता है जब, लेकिन प्लेंटी मीन्स बहुत सारे, ये तो अपोजिट नहीं हुआ। डेफिसिट मीन्स होता है घाटा, और स्केर्स मीन्स होता है कि कोई चीज़ की कमी होना। तो सरप्लस मीन्स बहुत ज़्यादा होना और स्केर्स मीन्स कोई चीज़ की कमी होना। वेकेंट मीन्स खाली होना। तो इसका अपोजिट क्या हुआ, option C, scarce. Surplus means अधिक होना, स्केर्स मीन्स कमी होना। क्वेश्चन नंबर 19 का सही ऑप्शन सी। चलिए हमारा लास्ट क्वेश्चन आता है, question number 20, synonyms for diminish. Diminish means होता है कि कम करना। तो इसका सिनोनिम्स, सिनोनिम्स हमें देखना है, नहीं सिमिलर मीनिंग। तो इसका सिमिलर मीनिंग क्या होगा, स्मॉल मीन्स छोटा, डिक्रीज मीन्स कम करना, डिमिनिश मीन्स भी कम करना और डिक्रीज मीन्स भी कम करना। तो हमारा सही ऑप्शन होगा B. Okay student, I hope all this question you have seen properly. अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.